हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel the study 2.5 में। आइए दोस्तों, आज से हम लोग EDUTERIA की जो भी हाल ही में 5000 प्लस बहुविकल्पी प्रश्न वाली बुक प्रकाशित की गई है उसे शुरू करते हैं, जो आने वाले एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इसमें सभी वस्तुनिष्ठ सामान्य अध्ययन के प्रश्न दिए गए हैं जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयोगी है। इसकी विशेषता की बात करें तो इसमें टोटल 100 प्रैक्टिस सेट दिए गए हैं और प्रत्येक प्रैक्टिस सेट में 50 प्रश्न कवर किए गए हैं और सभी NCERT पर आधारित प्रश्न इसमें दिए गए हैं, जो आने वाले एग्जाम के दृष्टिकोण से आप सभी के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न इसमें देखने को मिलेगा। और प्रत्येक सेट के लास्ट में कुछ विषयवार स्मरणीय तथ्य को भी इसमें समाहित किया गया है, उसे भी हम लोग देखेंगे। तो आइए हम लोग सबसे पहले सेट नंबर वन से शुरू करते हैं इसे। तो आइए सीधे प्रश्नों पे चलते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पे नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में ऑल बेल आइकॉन नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाले न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी तक पहुंचे। तो दोस्तों, अगर आप सभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपका सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। तो आइए पहले प्रश्न को देखते हैं। पहला प्रश्न दिया है, भारत के साथ व्यापार करने का चार्टर महारानी एलिजाबेथ द्वारा कब दिया गया था? तो इसका राइट आंसर बी सही होगा, 31 दिसंबर 1600 ईस्वी में। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के प्रारंभ से ही उग्र राष्ट्रवादियों का भी वर्ग था, निम्न में से कौन नहीं शामिल था? इसमें उग्र राष्ट्रवादियों में कौन नहीं शामिल था, इसका आप सभी को जवाब देना है। तो इसका राइट आंसर सी सही हो जाएगा, गोविंद रानाडे। बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय और बिपिन चंद पाल, ये सभी उग्र राष्ट्रवादियों से संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1916 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौता हुआ, उसके कौन से परिणाम बाद में घातक सिद्ध हुए? तो इसका जवाब ऑप्शन सी सही हो जाएगा, कांग्रेस द्वारा मुसलमानों के प्रति संतुष्टिकरण की नीति का आरंभ। अगला है, व्यक्तिगत सत्याग्रह किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ? आप लोग बताइए, व्यक्तिगत सत्याग्रह किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? तो इसका राइट आंसर सी सही हो जाएगा, लॉर्ड लिनलिथगो के समय में हुआ था। अगला है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पूर्ववर्ती संस्थाओं में सबसे पहले और प्रमुख संस्था थी।
तो आप बताइए इसका जवाब क्या हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पूर्ववर्ती संस्थाओं में सबसे पहली और प्रमुख संस्था थी। तो इसका राइट आंसर सी सही हो जाएगा, ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन। अगला है, साइमन कमीशन की सिफारिशों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? इसमें सही कथन देखना है आप सभी को। तो इसका राइट आंसर सी सही हो जाएगा। साइमन कमीशन केंद्र में द्विसदनी विधायिका के उन्मूलन का सुझाव दिया था। तो ध्यान दीजिएगा, इसने केंद्र में द्विसदनी विधायिका के उन्मूलन का सुझाव दिया था। अगला प्रश्न है, Dada Bhai Naoroji British House of Commons के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय थे। उन्होंने किस पार्टी के टिकट पर चुनाव जीता? तो इसका आप सभी को उत्तर देना है, जिसका सही आंसर हो जाएगा answer option D, Liberal Party से। नेक्स्ट है, भारत पर हुडों का प्रथम आक्रमण किस शासक के समय हुआ? इसका राइट आंसर सी सही हो जाएगा, स्कंद गुप्त के समय। नवा क्वेश्चन है, ऐहोल अभिलेख किस शासक से संबंधित है? आप लोग बताइए, ऐहोल अभिलेख किस शासक से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर सी सही हो जाएगा, पुलकेशिन द्वितीय से। नेक्स्ट है, सत्यमेव जयते किस उपनिषद में संग्रहित है? सत्यमेव जयते किस उपनिषद में संग्रहित है? तो ये मुंडको उपनिषद में संग्रहित है। इसका राइट आंसर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, महावस्तु महात्मा बुद्ध का जीवन वृत्तांत है, इसका संबंध किस शाखा से है? तो इसका राइट आंसर ए सही हो जाएगा, महायान से। अकबर द्वारा बनाए गए उपासना भवन का क्या नाम था? अकबर द्वारा बनाए गए उपासना भवन का क्या नाम था? इसका राइट आंसर सी सही हो जाएगा, इबादत खाना। नेक्स्ट है, सुप्रसिद्ध संगीतकार तानसेन और बैजू बावरा किसके शासनकाल में सुविख्यात थे? तो इसका राइट आंसर सी सही हो जाएगा, अकबर। नेक्स्ट है न्यू कैंपल नेक्स्ट है न्यू कैंसल पोर्ट, जो दुनिया का सबसे बड़ा कोयला निर्यात बंदरगाह है, यह किस देश में स्थित है? तो इसका राइट आंसर बी सही हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया में। अगला है, देशांतर रेखाओं के संबंध में कौन सही है? देशांतर रेखाओं के संबंध में कौन सही है? इसका राइट आंसर डी सही होगा, देशांतर के मध्य सर्वाधिक दूरी विषुवत रेखा पर होती होती है। तो ध्यान दीजिएगा, देशांतर रेखाओं के मध्य सर्वाधिक दूरी विषुवत रेखाओं पर होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सोलह नंबर, उत्तर से शुरू कर दक्षिण की ओर नीचे दी गई पहाड़ियों का सही अनुक्रम कौन सा सही है? इसमें उत्तर से देखना है, उत्तर से दक्षिण की तरफ पहाड़ियों के क्रम को देखना है, जिसका राइट आंसर सी सही हो जाएगा। जो नल्लामलाई पहाड़ियाँ, जावदी जवादी पहाड़ियाँ, नीलगिरी पहाड़ियाँ और अन्नामलाई पहाड़ियाँ, ये सभी उत्तर से दक्षिण के क्रम में स्थित हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अपने मार्ग बदलने के लिए प्रख्यात है? आप लोग बताइए। इसका राइट आंसर बी सही हो जाएगा, कोसी नदी। नेक्स्ट देखते हैं, 18 नंबर प्रश्न की बात करते हैं, किस मृदा प्रारूप में लोहे के अतिरिक्त मात्रा होने के कारण अनुर्वरक हो जाती है? तो इसका राइट आंसर सी सही हो जाएगा, लेटेराइट। अगला है, प्रकाश के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ बताना है प्रकाश से संबंध में कौन सा कथन सत्य है। तो इसका राइट आंसर डी सही हो जाएगा, प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग है, यह एक कण प्रकृति है, यह ऊर्जा का एक रूप है। तो उपयुक्त सभी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बायोगैस संयंत्र में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया होती है? बताइए, बायोगैस संयंत्र में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया होती है? तो किण्वन प्रक्रिया होती है। राइट आंसर ये सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर आने पर परमाणु के आकार क्या होती है? तो बढ़ता है, परमाणु का आकार इसमें बढ़ता है। राइट आंसर ये सही हो जाएगा। अगला है, वायुमंडल में प्रकाश की विसरण का कारण है। वायुमंडल में प्रकाश की विसरण का कारण है धूल कण। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। किसी भी यौगिकों का ऑक्सीकरण संख्या क्या होता है? तो इसका राइट आंसर डी सही हो जाएगा, शून्य होता है। सर्प विषरोधी सुई किस तत्व का एक यौगिक है? ध्यान दीजिए, सर्प विषरोधी सुई किस तत्व का एक यौगिक है? तो बताइए इसका जवाब क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर ए सही हो जाएगा, स्वर्ण यौगिक। नेक्स्ट है, दाब का विमी सूत्र है। तो दाब का विमी सूत्र M L power minus one और टी पावर माइनस टू होता है। राइट आंसर बी सही हो जाएगा। जैव सेल क्या है? जैव सेल कोयला है। राइट आंसर ए हो जाएगा। यादाश्त का संबंध मस्तिष्क के निम्न में से किस भाग से है? तो इसका राइट आंसर बी सही हो जाएगा, सेरेब्रम।
एक जीवाश्म पक्षी का नाम बताइए जो एक पक्षी की तरह दिखता है लेकिन सरीसृप के जैसी अन्य विशेषताएं होती हैं। इसका राइट आंसर बी सही हो जाएगा, आर्कियोप्टेरिक्स होता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? इसका जवाब आप लोग दीजिए, मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो जो लोग ऑप्शन बी चूज किए हैं उन सभी का सही है, तो राइट आंसर बी सही हो जाएगा। ऑक्सीजन की मात्रा मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तीस नंबर, परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभवांतर मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर सही हो जाएगा वोल्ट मीटर। नेक्स्ट देखते हैं इकतीस नंबर प्रश्न देखते हैं, आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? आप लोग बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों का निलंबन भारत का राष्ट्रपति करता है। राइट आंसर सी सही हो जाएगा। प्राक्कलन समिति के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? इसका राइट आंसर ए सही हो जाएगा, एक वर्ष। निम्नलिखित में से किसके अनुमोदन से भारत की संचित निधि से पैसा निकाला जाता है? तो इसका जवाब बताइए आप सभी कि संचित निधि से पैसा किसके अनुमोदन से निकाला जाता है? तो इसका राइट आंसर डी सही हो जाएगा, भारत की संसद से। भारतीय संविधान में विधि के समक्ष समता किस देश के संविधान से लिया गया है? तो इसका जवाब आप लोग दीजिए, काफ़ी अच्छी प्रश्न है, इसे बताइए आप सभी। भारतीय संविधान के विधि के समक्ष समता किस देश के संविधान से लिया गया है? तो इसका राइट आंसर डी सही हो जाएगा, ब्रिटेन के संविधान से। जो लोग ऑप्शन बी डी चूज किए हैं उन सभी का सही है। नेक्स्ट है, संविधान संशोधन प्रक्रिया संविधान के किस भाग में उल्लिखित उल्लेख किया गया है? तो बताइए संविधान संशोधन प्रक्रिया संविधान के किस भाग में उल्लेख किया गया है? तो इसका राइट आंसर डी सही हो जाएगा, भाग बीस में। आइए सूची एक और सूची दो को सुमेलित करते हैं। भाषाओं का उल्लेख किस अनुसूची में है? तो भाषाओं का उल्लेख आठवीं अनुसूची में है। वहीं दल बदल विरोधी अधिनियम किस अनुसूची से संबंधित है? तो ये दसवीं अनुसूची से संबंधित है। और तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम यह ग्यारहवीं अनुसूची से संबंधित है। वहीं भूमि सुधार एवं अधिग्रहण संबंधी अधिनियम ये नौवीं अनुसूची से संबंधित है। तो इसका राइट आंसर आप सभी का बी सही हो जाएगा।
तो आप लोग कमेंट करके बताइए तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब लागू किया गया था। इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1833 के चार्टर अधिनियम के अंतर्गत प्रथम विधि आयोग का गठन किसके अध्यक्षता में किया गया था? तो बताइए। इसका राइट आंसर आप सभी का बी सही हो जाएगा, लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में प्रथम विधि आयोग का गठन किया गया था। अड़तीस नंबर प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सी औषधि या क्रांति प्याज और झींगा उत्पादन से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर सी सही हो जाएगा, गुलाबी क्रांति से। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन दो संस्थाओं को ब्रेटन वुड्स जुड़वा के नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर सी सही हो जाएगा, आईएमएफ और विश्व बैंक को ब्रेटन वुड्स जुड़वा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए 40 नंबर क्वेश्चन का जवाब आप सभी देंगे जो बहुत बार इस प्रश्न को पढ़े होंगे। बताइए, किस वर्ष भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था? तो इसका जवाब राइट आंसर बी सही हो जाएगा, उन्नीस सौ उनचास में। जो लोग उन्नीस सौ उनचास को टिक किए हैं उन सभी का राइट आंसर है। नेक्स्ट है, हिंदू राष्ट्र का विचार मूलतः किसका है? तो इसका राइट आंसर ए सही हो जाएगा, बी डी सावरकर का। भारत में आयकर है तो आयकर प्रत्यक्ष और प्रगतिशील है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तिरालीस नंबर प्रश्नों का आंसर आप सभी बताइए। कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? इसका जवाब डी सही हो जाएगा, आंध्र प्रदेश। हिमानी उत्तर चवालीस नंबर प्रश्न है, हिमानी उत्तम परब का संबंध किस खेल से है? तो इसका राइट आंसर बी सही हो जाएगा, मलखंब। निपक आंदोलन के प्रणेता थे, निपक आंदोलन के प्रणेता का राइट आंसर सी सही हो जाएगा, दादू दयाल थे। वहीं द्रकमा सिक्का किससे चल, किसने चलाया? द्रकमा सिक्का किसने चलाया? इसका राइट आंसर ये सही होगा, ग्रीक। बाढ़ के दौरान हर वर्ष नए एलुवियम का जमाव जो मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाता है, इसका राइट आंसर बताइए। तो इसका राइट आंसर ये सही हो जाएगा, खादर। वह समुद्री सीमा जहां तापमान तेजी से कम होता है, इसका जवाब सी सही हो जाएगा, थर्मोक्लाइन। बेसल मापदंड संबंधित है तो बेसल मापदंड बैंकिंग क्षेत्र से संबंधित है। और 50 नंबर प्रश्न को देखते हैं, सेट नंबर का अंतिम प्रश्न। इंग्लिश में पहली बार औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग किसने किया? तो इसका राइट आंसर डी सही हो जाएगा, अर्नाल्ड टायम्बी ने किया था। तो Set-1 को हम लोग कंप्लीट देख लिए हैं। आइए इसके कुछ स्मरणीय तथ्य को देखते हैं जो विषयवार इसमें कवर किए गए हैं वन लाइनर के रूप में। तो आइए इसे देखते हैं। भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य प्राप्त हुआ है तो नर्मदा घाटी से। सर्वप्रथम प्राचीनतम अस्थायी जीवन के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? तो मेहरगढ़ से मिले हैं। एक ही कब्र में, एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल के अवशेष दमदमा से मिले हैं। गर्त आवास के साक्ष्य बुर्ज होम से प्राप्त हुए हैं। गर्त आवास के साक्ष्य बुर्ज होम से प्राप्त हुए हैं। मानव के साथ कुत्ते को दफनाने का साक्ष्य प्राप्त हुआ है तो बुर्ज होम से प्राप्त हुआ है। जुता हुआ खेत का साक्ष्य प्राप्त हुआ है तो कालीबंगा से। अग्निकुंड का साक्ष्य प्राप्त हुआ है कालीबंगन एवं लोथल से। युग्म समाधियां का प्रमाण प्राप्त हुआ है तो यह कालीबंगन एवं लोथल से प्राप्त हुए हैं। नक्काशीदार ईंटों का प्रयोग का साक्ष्य प्राप्त हुआ है तो ये कालीबंगन से प्राप्त हुआ है। नर्तकी की कांस्य मूर्ति का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो यह मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। शव को दफनाने की प्रथा का प्रचलन था हड़प्पा में, तो शव को दफनाने का प्रचलन हड़प्पा में था। शव को जलाने की प्रथा का प्रचलन था तो मोहनजोदड़ो में। तीन मुख वाले देवता की मूर्ति प्राप्त हुई है मोहनजोदड़ो से। मिट्टी का निर्मित हल का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो यह बनावली से प्राप्त हुआ है। उन्नत जल प्रबंधन का साक्ष्य प्राप्त हुआ है तो यह धौलावीरा से प्राप्त हुआ है। शैलकृत स्थापत्य के प्राचीनतम प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो ये धौलावीरा से प्राप्त हुए हैं। वैसा हड़प्पा कालीन स्थल जो तीन भागों में विभक्त था तो यह भी धौलावीरा से संबंधित है। तो हड़प्पा, हड़प्पा कालीन स्थल जो तीन भागों में विभक्त था तो वह धौलावीरा था, इसे ध्यान दीजिएगा। कृषि का प्रथम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो यह मेहरगढ़ से प्राप्त हुआ है।
चावल का प्राचीनतम साक्ष्य कोलडिहवा से प्राप्त हुआ है। आग का आविष्कार पूरा पाषाण काल में हुआ था। आग का आविष्कार पूरा पाषाण काल में हुआ था। पहिए का आविष्कार नव पाषाण काल में हुआ था। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज जौ, जो उस समय यौ के नाम से जाना जाता था। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयोग में लाया गया धातु तांबा था। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय मानव संग्रहालय स्थित है तो भोपाल में स्थित है। सिंधु सभ्यता के प्रमुख बंदरगाह थे लोथल एवं सूतकोटदा। सिंधु सभ्यता के बंदरगाह में लोथल और सूतकोटदा थे। और हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की संयुक्त जुड़वा राजधानी किसने कहा? हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को जुड़वा राजधानी पिगट ने कहा है। तो आइए अब हम लोग सेट नंबर टू पे चलते हैं। दोस्तों, इसे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। आप लोग कमेंट करके बताइए यह सीरीज कैसा लगा आप सभी को, और जल्द ही हम इसे कंटिन्यू करेंगे। तो दोस्तों, यदि आप सभी चैनल पे नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही में ऑल बेल आइकन नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।